Now comes mechanism of respiration, जिसमें हम एक्सटर्नल रेस्पिरेशन की बात कर रहे हैं। तो एक्सटर्नल रेस्पिरेशन में क्या होता है, ऑक्सीजन डिफ्यूज होती है एल्वियोलर एयर से ब्लड में और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो ब्लड से एल्वियोलर एयर के अंदर डिफ्यूज हो जाता है। तो एल्वियोलर की जो एल्वियोलाई की जो लाइनिंग होती है वही एक्चुअली में रेस्पिरेटरी सरफेस है, जो कि म्यूकस के थ्रू मॉइस्ट रहती है, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड वाली जो कैपिलरीज होती हैं वो क्या करती हैं, वो एल्वियोलाई के सरफेस में एक नेटवर्क बना लेती हैं, यानी कि एक जाल बना लेती हैं। और ये जो नेट, नेटवर्क है ये सेपरेट रहता है एल्वियोलर एयर से एक बहुत ही पतली एल्वियोलर मेम्ब्रेन के थ्रू, ठीक है। तो इस वजह से ये दोनों आपस से सेपरेट रहते हैं, लेकिन जो मेम्ब्रेन होती है वो बहुत ही ज़्यादा पतली होती है, इसीलिए जो ऑक्सीजन होती है एल्वियोलर एयर की वो डिफ्यूज हो जाती है ब्लड के अंदर, और कार्बन डाइऑक्साइड जो ब्लड की होती है वो डिफ्यूज हो जाती है इनटू दी एल्वियोलर एयर। तो इस तरह से ये एक्सचेंज का जो प्रोसेस है, गैशियस एक्सचेंज का जो प्रोसेस है वो कंडक्ट होता है। तो यहाँ पे हम फिगर में देख सकते हैं, ये एटमॉस्फेरिक एयर अंदर आ रही है, ये एल्वियोलस है, ठीक है, और ये पल्मोनरी आर्टरी है जो कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हार्ट के राइट ऑरिकल से लेकर आ रही है, ठीक है। और यहाँ पे आप देखेंगे blood flows to alveolus, alveolus में ब्लड जा रहा है, ये कैपिलरीज है, और यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड डिफ्यूज हो रहा है ब्लड में से एल्वियोलस के अंदर जा रहा है। और यहाँ पे आप देखेंगे कैपिलरीज के अंदर यहाँ से जो ऑक्सीजन है वो एल्वियोलस से ब्लड के अंदर जा रही है, ठीक है। और इसके बाद जब ये ब्लड यहाँ से, अब यहाँ पे ब्लड का ऑक्सीजनेशन हो गया है क्योंकि यहाँ पे कंसंट्रेशन ऑक्सीजन का ज्यादा है, तो अब ये क्योंकि ऑक्सीजनेटेड ब्लड है तो पल्मोनरी वेन जो कि फोर इन नंबर्स होती हैं, ये इस ब्लड को हार्ट के लेफ्ट ऑरिकल में जाके एम्प्टी कर देती है। तो इस तरह से यहाँ पे देख सकते हैं कि गैशियस एक्सचेंज किस तरह से यहाँ पे एक्सटर्नल रेस्पिरेशन में हो रहा है। Then we will see transport of respiratory gases. Transport of oxygen from alveoli to tissue cells. तो एल्वियोलाई से टिश्यू सेल्स में कैसे ट्रांसपोर्ट होता है, तो जो एल्वियोलर कैपिलरीज होती हैं उसके अंदर क्या होता है, ऑक्सीजन कंबाइन करती है हीमोग्लोबिन ऑफ द ब्लड, ठीक है। ब्लड के अंदर जो हीमोग्लोबिन होती है उसके साथ में ऑक्सीजन कंबाइन करती है और एक अनस्टेबल कंपाउंड बनाती है जिसको हम बोलते हैं ऑक्सी हीमोग्लोबिन। और ब्लड क्या करता है, इसको कैरी करके ले जाता है टिश्यू तक, और टिश्यू के अंदर ऑक्सीजन जो है वो क्योंकि उसका कंसंट्रेशन कम है तो वहाँ पे ऑक्सी हीमोग्लोबिन ब्रेक डाउन हो जाता है और ऑक्सीजन को रिलीज कर देता है। तो इस तरह से एल्वियोलाई से टिश्यू सेल के अंदर ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन होता है। Then next is transport of carbon dioxide from tissue cells to capillary blood. इसमें क्या होता है, जो कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रहा है सेलुलर रेस्पिरेशन में वो रिमूव हो जाता है ब्लड के थ्रू एज अ बाइकार्बोनेट, और उसके बाद में ये प्लाज्मा के अंदर डिसॉल्व हो जाता है और लंग्स तक पहुँच जाता है थ्रू द ब्लड। अब लंग्स में क्या होता है, ये बाइकार्बोनेट कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज कर देते हैं और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रही है ये एल्वियोलर एयर के अंदर डिफ्यूज हो जाती है। तो इस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो टिश्यू सेल से निकल के और एल्वियोलर एयर तक डिफ्यूज होके पहुँच जाती है।
Next is internal respiration और टिश्यू रेस्पिरेशन। इसमें हम देखेंगे टिश्यू के अंदर रेस्पिरेशन किस तरह से होता है। तो यहाँ पे ऑक्सीजन जो है वो डिफ्यूज होती है ब्लड से इनटू दी टिश्यू सेल्स, और टिश्यू सेल्स के अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो ब्लड में डिफ्यूज हो जाती है। तो टिश्यूज के अंदर क्या होता है, जो ऑक्सीजन होती है वो, अ, कैपिलरीज जो होती है उसके थ्रू ये डिफ्यूज होती है इनटू दी टिश्यू फ्लूइड, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे in the tissues oxygen diffuse from the capillaries to the tissue fluid. तो जो ऑक्सीजन है वो कैपिलरीज से टिश्यू फ्लूइड में डिफ्यूज होती है और टिश्यू फ्लूइड से ये टिश्यू सेल्स में जाती हैं। इसी तरह से जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो सेल से डिफ्यूज हो-, होते हुए वो कैपिलरीज में जाती है, ठीक है, और वहां से फिर वो बाहर निकल जाती है थ्रू the blood. तो इस तरह से हम फिर से देख सकते हैं कि टिश्यूज के अंदर क्या होता है, ऑक्सीजन डिफ्यूज होती है फ्रॉम द कैपिलरीज और कैपिलरी से डिफ्यूज होकर टिश्यू फ्लूइड में जाती है और टिश्यू फ्लूइड से ये टिश्यू सेल्स में चली जाती है। उसी तरह से कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो सेल से डिफ्यूज होती है और कैपिलरीज में चली जाती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं exchange of gases during internal respiration. ये ब्लड फ्लो है, यह आप देख सकते हैं, ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड है और ये ब्लड कैपिलरी का आपको दिखाया हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे टिश्यू सेल्स हैं, ये टिश्यू फ्लूइड है, ये बीच में इंटरमीडिएट है, ठीक है, बीच में आपको यहाँ पे दिया हुआ है, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है। Diffusion of carbon dioxide from tissues, तो ये टिश्यूज हैं, इसमें से आप देखेंगे कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो टिश्यू फ्लूइड के अंदर डिफ्यूज हो रही है और यहाँ से जो है ब्लड कैपिलरीज के थ्रू टिश्यू फ्लूइड के अंदर ऑक्सीजन जा रही है और यहाँ से ये ऑक्सीजन टिश्यू सेल के अंदर आ रही है, ठीक है। तो ये इस तरह से ये प्रोसेस जो है वो, अ, सेल्स और कैपिलरीज के बीच में हो रहा है, टिश्यू सेल्स और कैपिलरीज के बीच में हो रहा है और बीच में मीडियम क्या है, tissue fluid is the medium, right. Now here will see cellular respiration और कंबशन में क्या डिफरेंस है। तो सेलुलर रेस्पिरेशन जो है वो कंबशन से बहुत अलग होता है, क्योंकि जब आप कैंडल बर्न करते हैं और मैच स्टिक कर, जलाते हैं तो उसका जो प्रोसेस है वो अलग है और सेलुलर रेस्पिरेशन का प्रोसेस अलग है। एनर्जी दोनों में ही रिलीज होती है, फिर भी ये प्रोसेस अलग क्यों है? बर्निंग में क्या होता है, ऑक्सीजन कंबाइन करती है ऑयल के साथ या वुड के साथ, जो भी आपने फ्यूल लिया है, और उसके बाद में एनर्जी तुरंत रिलीज होती है या फिर लॉस हो जाती है in the form of heat and light, और फ्यूल ब्रोकन डाउन हो जाता है into carbon dioxide and water. जबकि सेलुलर रेस्पिरेशन यानी कि जो सेल के अंदर रेस्पिरेशन होता है उसमें एनर्जी रिलीज होती है कंट्रोल्ड फॉर्म में और वो कंजर्व रहती है in the form of ATP, adenosine triphosphate, जो कि स्टोर हो जाती है और जब भी सेल को एनर्जी की जरूरत होती है या बॉडी को एनर्जी की जरूरत होती है तो ये एनर्जी जो है वो रिलीज हो जाती है। तो इस तरह से सेलुलर रेस्पिरेशन से कंबशन का प्रोसेस डिफरेंट होता है, राइट। यहाँ पे हम देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट RESPIRATORY SYSTEM के डिजीजेस हैं। डिप्थीरिया, वूफिंग कफ, इसको हिंदी में कुकुर खांसी भी बोलते हैं, नहीं जब खांस जैसा कि डॉग्स जो है वो, अ, कॉफिंग का प्रोसेस अगर हमने देखा उस तरह से आवाज आती है। Tuberculosis, pneumonia, asthma, common cold, influenza, lung cancer etcetera. तो ये सारे जो डिजीज हैं these are all the disease of respiratory system.
Here are some activities based on breathing and respiration. तो सबसे पहले एक्टिविटी हम देखेंगे, यहाँ पे आपको डेमोन्स्ट्रेट ये करना है कि जब आप ब्रीथ करते हैं, यानी एक्सपायरेशन जब होता है आपकी बॉडी में, तो उस टाइम पे वाटर लॉस होता है। तो इसको देखने के लिए क्या कर सकते हैं, gently breathe upon a cold surface. कोई भी कोल्ड सरफेस जिसमें आप ग्लास का पीस ले लीजिए, स्लेट ले लीजिए या स्टेनलेस स्टील की प्लेट ले लीजिए, अगर आप उसके ऊपर ब्रीथ करते हैं तो आप ऑब्जर्व करेंगे कि वहाँ पे वाटर, जो वाटर वेपर आपने एक्सहेल किया एयर, उसके अंदर जो वाटर वेपर है वो वहाँ पे कंडेंस हो जाएँगे और वाटर ड्रॉपलेट्स में चेंज हो जाएँगे और आपको सरफेस पे पानी की बूंदें दिखाई देंगी, जो शो करती हैं कि जो एयर आपने एक्सहेल की है उसके अंदर मॉइस्चर प्रेजेंट है या वाटर प्रेजेंट है। देन सेकेंड एग्जाम्पल आपको यहाँ दिया हुआ है to demonstrate the role of diaphragm during breathing. किस तरह से ब्रीदिंग के प्रोसेस में डायफ्राम मसल के कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन से मैकेनिज्म चलता है। तो आप यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे आपको एक बॉटल, ये आप घर पे बना सकते हैं, बॉटल लीजिए, बॉटल को नीचे से काट दीजिए, उसके नीचे रबर बैलून लीजिए, रबर बैलून को का जो ऊपर का जो पार्ट होता है उसको काट के जो नीचे का पार्ट है उसको यहाँ पे अटैच कर दीजिए। उसके बाद दो स्ट्रॉ लीजिए, उनको टाई कर दीजिए, उनके दोनों एंड पे बैलून को टाई अप कर दीजिए और उसके बाद में उसको बॉटल में डालिए और बॉटल के ऊपर एक कॉर्क लगा दीजिए, कॉर्क में होल कर दीजिए और उसको इसमें इस तरह से लगा दीजिए। So what we can do here, यहाँ पे हमें क्या करना है, सबसे पहले जो रबर शीट है जो कि डायफ्राम की तरह यहाँ पे एक्ट कर रही है, जब हम उसको पुल करेंगे या फिर हम कह सकते हैं कि जब वो कॉन्ट्रैक्ट करती है तो जो लंग का वॉल्यूम है वो इंक्रीज हो जाता है और एयर प्रेशर लंग के अंदर डिक्रीज हो जाता है, जिसकी वजह से जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर एयर का है वो क्योंकि बहुत हाई प्रेशर के साथ में वो अंदर आ जाता है और इसकी वजह से जो ये जो लंग्स हैं वो इन्फ्लेट हो जाते हैं, राइट। सो ये आपका इन्हेलेशन का प्रोसेस हो गया। दूसरा हम देखेंगे जब हम डायफ्राम को यानी कि रबर शीट जो कि यहाँ पे डायफ्राम की तरह एक्ट कर रही है, जब हम उसको रिलीज कर देते हैं या फिर रिलैक्स कर देते हैं तो वो आप देखेंगे डोम शेप बना ले रही है। इसकी वजह से जो वॉल्यूम है लंग का वो डिक्रीज हो जाएगा, एयर प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा, जिसकी वजह से लंग्स क्या करेगी, जितना भी उसके अंदर एयर है वो उसको पुश आउट करेगी, बाहर निकाल देगी और ये एयर जो है वो यहाँ जो स्ट्रॉ है जो कि एक नॉस्ट्रल की तरह काम कर रहा है, इसकी तरह इसके थ्रू ये बाहर निकल जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरह से डायफ्राम के कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन से लंग्स किस तरह से कॉन्ट्रैक्ट और एक्सपेंड करते हैं।